नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। धार्मिक कार्यों की पूर्णता बगैर मंत्र के नहीं होती और श्राद्ध कर्म में भी मंत्र का विशेष महत्व है। पहला है पुरुष सूक्त और दूसरा है पितृ सूक्त। अगर आप उन सूक्तम को पाठ ना कर पाएँ, तब आप एक छोटा सा मंत्र का जप कर सकते हैं। आपको हम मंत्र, वैसे तो बहुत सारे मंत्र हैं, लेकिन पहले हम छोटी सी चीज जानकारी के लिए बता दें। ओम कुल देवता यै नमः इक्कीस बार, ओम कुल दैव्यै नमः इक्कीस बार, ओम नाग देवतायै नमः इसका भी इक्कीस बार जप करना है, ओम पितृदेवतायै नमः एक सौ आठ बार जप करना है और फिर ओम पितृगणाय विद्महे जगत धारिणे धीमहि तन्नो पितरो प्रचोदयात्। ये मंत्र जो है ना, पितरों को प्रसन्न करने के लिए किया जाता है। अगर पितृदोष बहुत परेशान करे तब इन मंत्रों का जप कर सकते हैं, लेकिन नियमित पूजा के समय भी आप पितृपक्ष में, आप घर में भी, आप महिला हैं पुरुष हैं, कोई भी पितृपक्ष में पितरों को प्रसन्न करने के लिए इन मंत्रों का जप कर सकते हैं। ये पितृदोष निवारण मंत्र है। ओम श्री सर्व पितृ देवताभ्यो नमो नमः। ओम प्रथम पितृनारायणाय नमः। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस मंत्र का भी जप कर सकते हैं। अब देखिए पितृ गायत्री मंत्र जो बहुत ही ज़्यादा फल देता है अन्य मंत्रों की अपेक्षा। और मंत्र स्क्रीन पे देखिए, आप स्क्रीनशॉट लेकर भी रख सकते हैं। ओम पितृगणाय विद्महे जगत धारिणी धीमहि तन्नो पितरो प्रचोदयात्। ओम देवताभ्यः पितृभ्यश्च महायोगिभ्य एव च नमः स्वाहाय स्वधाय नित्यमेव नमो नमः। ओम आद्यभूताय विद्महे सर्वसेव्याय धीमहि शिव शक्ति स्वरूपेण पितृदेवता प्रचोदयात्। तो इन मंत्रों का भी आप जप कर सकते हैं। पितृदेवों को प्रसन्न करने के लिए पितृ गायत्री मंत्र है, तो पितृ गायत्री मंत्र आप मन ही मन भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पितरों का आशीर्वाद जल्दी मिलता है इस मंत्र को जप करने से। ये अपने आप में स्वयं सिद्ध मंत्र है और जैसा कि गायत्री मंत्र का महिमा है, उसी तरह पितृ गायत्री मंत्र का एक अलग स्थान है और इस मंत्र का प्रभाव अचूक है। कुंडली में कितना भी बड़ा पितृदोष हो वो भी समाप्त हो जाता है और जो पितृदेव हैं, जो पृथ्वी लोक पर आए हैं पितृलोक से, वो भी संतुष्ट होकर जाते हैं। अगर कुछ समझ में ना आए तो एक लोटा जल में कुसा घास डालकर शिवलिंग पर अर्पित कर दें तो पितृ तृप्त हो जाते हैं, पितृ शांत।